Welcome back to another video the Automobile Expert. इस वीडियो में हम जानेंगे top five car news of the week के बारे में। पहली जो न्यूज़ निकल के आ रही है बीएमडब्ल्यू की तरफ से आ रही है। बीएमडब्ल्यू ने भारतीय बाजार ने अपनी थ्री सीरीज ग्रैंड लिमोजिन के लॉन्चिंग डेट की तारीख की घोषणा कर दी है। जानकारी के अनुसार लेटेस्ट जनरेशन BMW three series का नया लॉन्ग व्हील बेस वेरिएंट इक्कीस जनवरी 2021 से भारत में बिक्री के लिए उपलब्ध होगा। अगली जो बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है वो आ रही है टाटा मोटर्स की तरफ से। टाटा अल्ट्रोज टर्बो पेट्रोल को भारत में 13 जनवरी को लॉन्च किया जा सकता है। टाटा अल्ट्रोज टर्बो पेट्रोल को लगातार टेस्टिंग करते हुए देखा जा रहा है। अभी हाल ही में इसे एक नए ब्लू कलर शेड में देखा गया है जिसमें टर्बो की बैजिंग थी। इस प्रीमियम हैचबैक को इस साल के शुरुआत में लाया गया था और टर्बो में लाए जाने की घोषणा कंपनी ने इसके लॉन्चिंग के समय ही कर दी थी। टाटा अल्ट्रोज पेट्रोल और डीजल दोनों मॉडलों में मार्केट में उपलब्ध है, लेकिन इसके टर्बो वेरिएंट को केवल दो टॉप वेरिएंट में ही लाया जाएगा। अगली जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो आ रही है टोयोटा इंडिया की तरफ से। टोयोटा फॉर्च्यूनर फेसलिफ्ट को भारत में 6 जनवरी को लॉन्च किया जाना है। इसमें हाल ही में टीवी कमर्शियल शूट के दौरान देखा गया है। टोयोटा फॉर्च्यूनर फेसलिफ्ट के इंजन में कोई बदलाव नहीं किया जाना है, लेकिन इसमें एक्सटीरियर व इंटीरियर में कई बदलाव किए जाएंगे। इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए हमने एक वीडियो दी है जो आई बटन में जाकर आप देख सकते हैं। अगली न्यूज़ आ रही है महिंद्रा एंड महिंद्रा ने अपनी ऑफ रोडिंग एसयूवी महिंद्रा थार के 2020 वेरिएंट को इस साल अक्टूबर में लॉन्च किया था। लॉन्चिंग के बाद से ही इस एसयूवी को भारतीय ग्राहकों द्वारा अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। इस कार को भारी संख्या में बुक कराया गया है। अब कंपनी इस एसयूवी के बारे में एक नई जानकारी सामने दे रही है। ताज़ा जानकारी के अनुसार कंपनी ने महिंद्रा थार के सिक्स सीटर वेरिएंट को बंद करने वाली है क्योंकि यह महिंद्रा थार फोर सीटर वेरिएंट की तुलना में कम सुरक्षित है। साथ ही महिंद्रा थार को दो नए कलर ऑप्शन में टेस्टिंग के दौरान देखा गया है, जिसमें व्हाइट कलर और सिल्वर कलर शामिल है। कंपनी इन कलर को भी जल्दी लॉन्च करने वाली है। अगली न्यूज़ निकल के आ रही है होंडा कोर्स इंडिया की तरफ से। होंडा ने भारतीय बाजार में अपने प्रमुख मॉडल होंडा सिविक सेडान और होंडा सीआरवी एसयूवी को बंद कर देगी। जानकारी के अनुसार ऐसा इसलिए है क्योंकि होंडा कोर्स इंडिया ने अपने ग्रेटर नोएडा प्लांट में वाहन उत्पादन को समाप्त कर दिया है और अभी राजस्थान के अलवर जिले में होंडा टपुकारा प्लांट में पूरा उत्पादन शिफ्ट कर दिया है। पिछले छः महीने में कंपनी ने सिविक की लगभग 850 यूनिट बेची है, जबकि होंडा सीआरवी की केवल 100 यूनिट से ज़्यादा नहीं बिकी है। इसकी तुलना में सेवन्थ जनरेशन होंडा सिटी की 4000 यूनिट बेची है। इन्हीं को देखते हुए कंपनी ने दोनों मॉडल को बंद करने का फैसला लिया है। अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल the automobile expert को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर आपके कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। हम रोजाना आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। धन्यवाद।